Hi guys, what's up? I hope you all are doing great mommy talkies cake और नए वीटे में आपका दिल से बहुत-बहुत स्वागत है No doubt, अगर आपके पास एक perfect baby stroller होता है तो बच्चों के साथ बाहर की traveling बहुत ही ज़्यादा आसान हुचाती है बच हमारे लिए as a parent सबसे बड़ा challenge ये आता है कि market में varieties of baby stroller जो है वो available है तो हम हमारे बच्चों के लिए कौन सा stroller खरीदे और इसलिए आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे important features के बारे में discuss करने वाली हूँ So without wasting time let's get the video started दोस्तों start करने से पहले मैं आप सबसे humble request करना चाहूंगी हम इस तरह के videos आपके लिए बनाते रहते हैं चान पर पहली बार आ रहे हैं तो चान को please subscribe कर लीजएगा आप subscribe करेंगे तो हमें motivation मिलेगी आपके लिए बहुत अच्छे और बहुत प्यारे videos बनाने के लिए अब आईए बात करते हैं कि बच्चों के लिए stroller खरीदें के time पे किन features का आपको ध्यान रखना है So number one feature जिसका आपको ध्यान रखना है that is safety harness मतलब stroller में safety harness जरूर होना चाहिए ताकि strolling करने के time पे बच्चे सबसे ज़्यादा safe रहें Next feature जिसका आपको ख्याल रखना है that is recline position मतलब stroller को आप अपने बच्चों के हिसाब से आसानी से recline कर पाएं ताकि बच्चे strolling को और ज़्यादा enjoy करें और उनका strolling experience अच्छा हो जाए Number 3 feature आपको ध्यान रखना है that is brake मतलब stroller में brake जरूर होना चाहिए ताकि अग्यान बच्चों के लिए safety यहाँ पे बनी रहे Next feature यहाँ पे आपको ध्यान रखना है that is canopy अगर stroller में canopy होता है तो literally sunny day में आप बच्चों को heavy sun rays से बचा सकते हैं Next आपको ध्यान रखना है कि stroller के wheels and suspension अच्छा होना चाहिए Next feature आपको ध्यान रखना है that is foldability मतलब stroller को fold करना या unfold करना भी उतना ही आसान होना चाहिए Next feature आता है adjustable handle bar मतलब अगर आपके stroller में adjustable handle bar है तो बच्चे कभी बाहर कभी view enjoy कर सकते हैं And साथी साथ आप भी बच्चों पर आसानी से नज़र रख सकते हैं And सबसे important stroller में stories जरूर होना चाहिए क्यूंकि आपको पता है जब हम बच्चों के साथ बाहर travel करते हैं तो उनके बहुत सारे essential हो जाते हैं Last but not the lie, stroller का seat बच्चों के लिए comfortable होना चाहिए जिसमें वो सारे ही features available हैं जिसके एक stroller में होना भी चाहिए And साथी साथ ये बच्चों के लिए safe, comfortable and secure भी है So ये इसमें बच्चों के लिए use कर सकते हैं From new born onwards And best part है कि बच्चों के safety के लिए इसमें आपको five point safety harness भी मिलता है जिसमें बच्चे securely वैट सकते हैं And इस harness को operate करना भी उतना ही ज्यादा असान है आपको से straps को up and down करना है Harness को adjust करने के लिए that's it इसमें आपको detachable front bumper मिलता है जिसके बच्चों को extra safety मिलती है बच्चों को इस toler में in and out करना भी आसान हो जाता है इसमें आपको multi position seat reclining का option भी मिलता है मतलब अपने बच्चों के back rest position को भी अपने बच्चों के requirement के हिसाब से आप आसानी से multiple position में recline कर सकते हैं Next important feature इसमें आपको मिलता है That is reversible handle bar मतलब इस toler के handle bar को आप forward facing में भी adjust कर सकते हैं Next very important feature मुझे इसमें लगा कि इसमें आपको one touch one hand folding experience मिलता है मतलब literally सिर्फ one hand का इस्तमाल करके आप आसानी से इस toler को fold भी कर सकते हैं and fold करने के लिए आपको सिर्फ stroller के handle bar के ऊपर दियेगे button को press करना है That's it and इस तरीके से आसानी से fold हो पाता है and दूसरी तरफ इस तरीके से सिर्फ one hand का इस्तमाल करते हुए आप इस toler को open भी कर सकते हैं ये काफी compact and lightweight designed baby stroller है and आप आसानी से इसको अपने car trunk में भी डाल करके carry कर सकते हैं Another very useful feature मुझे इसमें लगा कि इसमें आपको adjustable leg support with extra wide footrest मिलता है मतलब बच्चों के leg को भी आप बच्चों के requirement के हिसाब से यहाँ पर आसानी से adjust कर सकते हैं and जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक mom के लिए storage हमेशा से सबसी बड़ी problem रही है but इस toler के साथ आपको यह problem नहीं आते कि इसके seat के नीचे आपको बहुत ही अच्छा storage जो है वो मिल जाता है जिसमें आप बच्चों के essentials बड़ी ही आसानी से डाल करके carry कर सकते हैं इसमें आपको adjustable and extendable canopy भी मिलता है मतलब आप अपने बच्चों को heavy sun rays से wind से भी बचा सकते हैं इसके seat के अगर हम बात करें तो इसमें बच्चों को काफी spacious seat मिलता है जिसके वज़े से उनको अपना space जो है वो मिलता है और वो आसानी से इस troller पे बैट पाते हैं उसके अलावे seat के cushion को भी आप आसानी से remove करके wash करके वापने से इसमें fit in भी कर सकते हैं मतलब बच्चों के लिए hygiene भी यहां पे बनी रहती है Another very useful part मुझे इसमें लगा कि इस troller के rare wheels में आपको link brake मिलते हैं बच्चों की safety के लिए इसमें आपको 360 degree swivel front wheel भी मिलता है जिसके वज़े से आपके इस troller को किसी भी direction में बहुत ही आसानी से move कर पाते हैं और शार्प turn भी ले सकते हैं और इस troller के wheels के base भी काफी बड़े हैं जिसके वज़े से आपको काफी smooth strolling experience जा है बस इतना ही नहीं इस troller में आपको suspension भी मिलता है जिसके वज़े से strolling करने के time पे बच्चों को bump का पता बिल्कुल नहीं चलता है और बच्चों को better shock absorption and better safety यहाँ पे मिलता है बस इतना ही नहीं इस troller को install करना भी उतना ही ज़्यादा आसान है install करने के लिए आपको सिर्फ दिये के tires को hole में insert करना है that's it और इस तरीके से ये troller आसानी से install हो जाता है तो last में आपको बोला चाहूंगी कि अगर आप अपने बच्चों के लिए कोई perfect baby's troller ढूण रहे है तो love lab alpha baby's troller आपके बच्चों के लिए एक best choice होने वाला है क्योंकि इस troller में literally वो सारही features हैं जो कि एक troller में होना भी चाहिए और साथ ही साथ बच्चे इसमें सबसे ज़्यादा safe, comfortable and secure feel करते हैं बच्चे happy रहते हैं and mom happier रहते हैं और मैं ये troller आपको highly highly recommend करूँगी वल आपको ये कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बताएगा और अगर आपको love lab alpha baby's troller पसंद आया होगा और अगर आपको ये अपने बच्चों के लिए भी खरीता होगा ते बहुत ही आसानी से Amazon Flipkart and love lab के साइट पी अविलिपल है जिसका purchase link मैं आपको वीडियो की नीचे ही दे दूँगी आप वहाँ पे click करके अपने बच्चों के लिए भी order कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको कोई भी सवाल होगा तो आप मुझे comment करके कभी भी पूछ सकते हैं I will definitely get back to you Thank you so much for watching Mommy Talkies I'll see you guys in my next video Till then, bye bye and take care I'll see you guys in my next video